नमस्कार, हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। रेडी हो जाइए editorial_dictation लिखने के लिए राजस्थान पत्रिका से। पवित्र शिप्रा नदी के किनारे बसी महाकाल की नगरी उज्जैन में हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सुजलाम जल महोत्सव सम्मेलन का आयोजन नदियों के संरक्षण में जुटे कर्ता धर्ताओं को आईना दिखा गया। इस बात का कि हमारे यहाँ नदियों के संरक्षण के प्रयास व उपाय फौरी तौर पर ही हो रहे हैं। सम्मेलन में नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के अध्यक्ष ने जो तथ्य रखे, उनको लेकर अन्य वक्ताओं ने भी सहमति जताई। सचमुच यह चिंता का विषय ही है कि देश की तीन सौ इक्यावन नदियों का पानी इतना प्रदूषित है कि उनमें स्नान करना सुरक्षित नहीं है। देश की तीन सबसे बड़ी नदियां गंगा, यमुना और नर्मदा इनमें शामिल हैं। गंगा के कुछ हिस्सों में तो प्रदूषण खतरनाक स्तर का है। पैरा ये हाल तब है जब इन तीन नदियों को जीवित इकाई का दर्जा हासिल है। इसी दर्जे के आधार पर उन्हें नुकसान पहुंचाने के किसी भी कृत्य पर सख्त कार्रवाई का प्रावधान है। इसके बावजूद इनका हाल बहुत बुरा है। यमुना तो वहीं पर सबसे ज्यादा अनदेखी का शिकार है जहां से देश के शासन तंत्र को संचालित किया जाता है। गंगा के लिए भी बड़ी-बड़ी बातें हुई हैं। वर्ष 2014 में तीन साल में इसे पूरी तरह साफ करने के लक्ष्य के साथ नमामि गंगे कार्यक्रम शुरू हुआ। लक्ष्य पूरा होना तो दूर की बात है, कई इलाकों में तो सफाई का काम शुरू तक नहीं हो सका है। मध्य प्रदेश से निकलकर गुजरात जा रही नर्मदा नदी का हाल भी कुछ ऐसा है। अमरकंटक से शुरू होते समय तो यह स्वच्छ व निर्मल है, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ती है, गंगा यमुना की तरह सीवेज इसे भी जहरीला बनाता जाता है। इन नदियों समेत प्रतिदिन बहत्तर हजार एमएलडी सीवेज के सभी नदियों में समाने का आंकड़ा खुद सरकार का है। इसका कारण सीधा सा है, सरकारों के स्तर पर इच्छा शक्ति, दृढ़ता और गंभीरता का अभाव है। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल से लेकर राज्यों के हाई कोर्ट व सुप्रीम कोर्ट तक के फैसले सरकारों को हरकत में नहीं ला पाते। यह तथ्य अत्यधिक निराशाजनक है, किंतु सत्य है। ऐसा ही चलता रहा तो ये तीन सौ इक्यावन नदियाँ भी उन हजारों नदियों में शुमार हो जाएँगी जो इस तरह के संकट में घिरकर शनैः शनैः लुप्त हो गईं। पैरा। नदियों को पूजे जाने वाले देश में नदियों का लुप्त होना इससे पीड़ादायक कुछ नहीं हो सकता। इस जंजाल और मानव जीवन को बड़े संकट से सरकार ही निकाल सकती है। समाधान जटिल जरूर है, लेकिन असंभव नहीं है। सरकार के पास इसका पूरा रोड मैप है, बस जरूरत उसे दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ अमल में लाने की है। <clears throat> रेडी हो जाइए। अब इस डिक्टेशन को थोड़ा और फास्ट स्पीड में लिखेंगे, जैसा कि हम लोग हर बार लिखते हैं। पवित्र शिप्रा नदी के किनारे बसी महाकाल की नगरी उज्जैन में हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सुजलाम जल महोत्सव सम्मेलन का आयोजन नदियों के संरक्षण में जुटे कर्ता धर्ताओं को आईना दिखा गया। इस बात का कि हमारे यहाँ नदियों के संरक्षण के प्रयास व उपाय फौरी तौर पर ही हो रहे हैं। सम्मेलन में नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के अध्यक्ष ने जो तथ्य रखे उनको लेकर अन्य वक्ताओं ने भी सहमति जताई। सचमुच यह चिंता का विषय ही है कि देश की तीन सौ इक्यावन नदियों का पानी इतना दूषित है कि उनमें स्नान करना सुरक्षित नहीं है। देश की तीन सबसे बड़ी नदियाँ गंगा, यमुना और नर्मदा इनमें शामिल हैं। गंगा के कुछ हिस्सों में तो प्रदूषण खतरनाक स्तर का है। पैरा।
ये हाल तब है जब इन तीन नदियों को जीवित इकाई का दर्जा हासिल है। इसी दर्जे के आधार पर उन्हें नुकसान पहुँचाने के किसी भी कृत्य पर सख्त कार्रवाई का प्रावधान है। इसके बावजूद इनका हाल बहुत बुरा है। यमुना तो वहीं पर सबसे ज़्यादा अनदेखी का शिकार है, जहाँ से देश का शासन तंत्र को संचालित करता है। गंगा के लिए भी बड़ी बड़ी बातें हुई हैं। वर्ष 2014 में तीन साल में इसे पूरी तरह साफ़ करने के लक्ष्य के साथ नमामि गंगे कार्यक्रम शुरू हुआ। लक्ष्य पूरा होना तो दूर की बात है, कई इलाकों में तो सफ़ाई का काम शुरू तक नहीं हो सका है। मध्य प्रदेश से निकलकर गुजरात जा रही नर्मदा नदी का हाल भी कुछ ऐसा है। अमरकंटक से शुरू होते समय तो यह स्वच्छ व निर्मल है, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ती है, गंगा यमुना की तरह सीवेज इसे भी जहरीला बनाता जाता है। इन नदियों समेत प्रतिदिन बहत्तर हज़ार एमएलडी सीवेज के सभी नदियों में समाने का आंकड़ा खुद सरकार का है। इसका कारण सीधा सा है। सरकारों के स्तर पर इच्छा शक्ति, दृढ़ता और गंभीरता का अभाव है। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल से लेकर राज्यों के हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक के फैसले सरकारों को हरकत में नहीं ला पाते। यह तथ्य अत्यधिक निराशाजनक है, किंतु सत्य है। ऐसा ही चलता रहा तो ये तीन सौ इक्यावन नदियाँ भी उन हज़ारों नदियों में शुमार हो जाएँगी जो इस तरह के संकट में घिरकर शनैः शनैः लुप्त हो गईं। पैरा। नदियों को पूजे जाने वाले देश में नदियों का लुप्त होना, इससे पीड़ादायक कुछ नहीं हो सकता। इस जंजाल और मानव जीवन को बड़े संकट से सरकार ही निकाल सकती है। समाधान जटिल ज़रूर है, लेकिन असंभव नहीं है। सरकार के पास इसका पूरा रोड मैप है, बस ज़रूरत उसे दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ अमल में लाने की है। उम्मीद है डिक्टेशन आपने लिख लिया होगा। यदि कोई वर्ड आपका छूट रहा है तो आप प्लीज़ उसको देखें और उसके आउटलाइन बनाएँ और उसकी प्रैक्टिस करें। फिर डिक्टेशन को आप दोबारा लिखें, ये फिर भी नहीं लिख पा रहे तो आपको दोबारा लिखना चाहिए। आप ऐसे डेली प्रयास करेंगे तो एग्ज़ाम तक आप एकदम तैयार होंगे एडिटोरियल तरह के मैटर पे, ठीक।
और वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करिए। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो फिर हम लोग और ज़्यादा कैसे लोगों तक पहुँच पाएंगे। तो इसी बात के साथ दैट्स ऑल, थैंक यू।